पत्रिका टीवी के सभी दर्शकों का स्वागत है। मेरा नाम है मोहित गौड़, मैं एक इंडिपेंडेंट रिसर्चर, स्टूडेंट और सोशल एक्टिविस्ट हूँ। प्रेजेंट में मैं एक एमजी टेक्निकल नाम से खुद की आईटी कंपनी भी रन कर रहा हूँ, जहाँ हम सॉफ्टवेयर सॉल्यूशंस और 360 डिग्री आईटी प्रोडक्ट्स को सेल करते हैं, उनकी सर्विस देते हैं। और साथ ही वैदिक धर्म के प्रचारार्थ मॉडर्न टू एंशियंट हर टाइप की साइंस को कवर करते हुए मैं एक रिसर्च ग्रुप भी ओन कर रहा हूँ, जिसका यूट्यूब चैनल भी है। रिसेंटली मेरा एक रिसर्च पेपर इंग्लैंड के एक journal journal of pure and applied mathematics के वॉल्यूम एट के इशू वन में पब्लिश हुआ था, जिसकी स्क्रीन में आपको दिखा देता हूँ। ये रिसर्च पेपर है और ये जनवरी एक 2024 को पब्लिश हुआ था वॉल्यूम एट नंबर वन में और पीयर रिव्यूड आर्टिकल है, जहाँ हमने क्लेम किया था कि जो नेगेटिव मल्टीप्लिकेशन है उसकी आधुनिक परिभाषा में वो सूटेबल नहीं है और उसके उत्तर जो हैं वो हम पेडागॉजी के द्वारा भी अच्छे से नहीं समझा पा रहे हैं और अर्थमेटिकली भी अच्छे से नहीं समझा पा रहे हैं। तो उदाहरण लेता हूँ मल्टीप्लिकेशन पे हमने ये क्या शोध किया है और जल्दी से समझते हैं आसान भाषा में। तो हमने आज तक सुना है टू मल्टीप्लाई टू का मतलब होता है दो को दो बार जोड़ना। दो को दो बार जोड़ना टू मल्टीप्लाई टू का मतलब होता है, यहाँ तो ये डेफिनेशन सेटिस्फाई हो रही है क्योंकि आप टू मल्टीप्लाई टू को दो को दो बार जोड़ करके आसानी से लिख पा रहे हैं। लेकिन अगर यही क्वेश्चन मैं माइनस मल्टीप्लिकेशन में, नेगेटिव मल्टीप्लिकेशन में कर दूं कि माइनस टू को आप दो बार तो लिख सकते हैं, माइनस टू को दो बार यदि लिखना है तो मैंने माइनस टू को दो बार लिख दिया, ये देखिए, और आप इसको जोड़ेंगे आंसर भी माइनस के फोर आ जाएगा, कोई समस्या नहीं है। लेकिन आप माइनस टू को माइनस के दो बार कैसे लिखेंगे, यानी नेगेटिव टाइम्स एडिशन, ये संभव नहीं है। आप माइनस टाइम्स किसी भी चीज को जोड़ नहीं सकते हैं। तो समस्या ये आ रही है कि आप माइनस मल्टीप्लाई माइनस को अल्जेब्रिकली और डिस्ट्रक्टिव मेथड से भी, डिस्ट्रक्टिव मेथड से भी काफी मेथड से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसका आंसर प्लस है, ये हम सबको पता है, कैलकुलेटर को भी पता है। लेकिन आप इसे अर्थमेटिक फॉर्मेट में, जैसे हमने टू प्लस टू लिखा, ऐसे आप इसे कैसे लिखेंगे, ये हमारी आधुनिक परिभाषा से संभव नहीं हो रहा है। तो इसके लिए हमने एक नई परिभाषा दी और नई परिभाषा ये कहती है कि अब टू मल्टीप्लाई टू का मतलब जीरो में दो को दो बार जोड़ना होगा, जो संक्रिया होगी वो जीरो में होगी, खुद में नहीं होगी, इटसेल्फ नहीं होगी। क्योंकि यदि हम itself minus two multiply minus two करते हैं तो हम माइनस टू को यदि दो बार जोड़ते हैं, खुद में यदि जोड़ते हैं तो आंसर माइनस के फोर आएगा। और यदि हम इस माइनस को हटा के, यदि हम यहाँ प्लस को हटा के यदि माइनस ले आते हैं तो आंसर प्लस फोर तो छोड़िए जीरो आ जाएगा। यानी आंसर जो प्लस आना चाहिए वो नहीं आ रहा है। तो ऐसे तो हम लिख ही नहीं सकते हैं, ये तो मैथमेटिकल कॉन्ट्राडिक्शन हो गया। लेकिन अब हम क्या करेंगे, हमारी इस परिभाषा के अनुसार अब हम minus two multiply minus two को ज़ीरो में से घटाएँगे, खुद में से नहीं घटाएँगे। तो हमने लिखा minus two, minus minus two, तो सीधा सीधा आंसर इस बार इसका प्लस के फोर आ जाएगा। हालाँकि यहाँ हमने माइनस माइनस को प्लस क्यों लिया है, फंडामेंटली इसे हम अभी आगे प्रूव करेंगे कि जीरो में क्या है, क्योंकि जीरो भी हमारी भारतीय परंपरा के अनुसार खाली नहीं है, वॉइड नहीं है, नथिंग नहीं है, अभाव नहीं है, इसे हम आगे समझेंगे। लेकिन यहाँ तक इतना स्पष्ट होता है कि जीरो में हमने जैसे ही इस संक्रिया को किया उत्तर सही आ गया। वहीं यदि हम जीरो न लेके इस संक्रिया को खुद में ही करते तो कभी भी उत्तर नहीं आता। अब ऐसा हुआ क्यों? तो ऐसा हुआ इसलिए क्योंकि जो शून्य है उस शून्य में प्लस और माइनस दोनों मौजूद है। ये भारतीय शून्य की परिभाषा है कि प्लस और माइनस जिस जीरो में दो प्लस में भी है और माइनस में भी है, यानी एक ऐसा शून्य जिसमें प्लस टू और माइनस टू दोनों मौजूद है, दोनों ही एक साथ मौजूद है। तो इसमें से यदि हम इस शून्य में से जो हमने लिखा था minus two minus minus two, यदि इस में से यदि हम दो बार शून्य को निकाल देते हैं जिसमें बहुत बार प्लस टू भी है माइनस टू भी है, इसमें से यदि हम दो बार माइनस वाले टू को निकाल देते हैं तो क्या होगा, बाकी सब तो उदासीन है ही, और जो इसमें अधिक चार बचे हुए हैं प्लस के वो निकल करके आंसर प्लस कर देगा। फिर से समझ लीजिए कि जीरो जिसमें बहुत बार plus two plus two plus two भी है और बहुत बार minus two minus two minus two भी है। तो अब आप, आपने इसमें दो बार माइनस के टू निकाल दिए, दो बार माइनस के टू निकाल दिए, तो क्या, क्योंकि इसमें प्लस के टू भी हैं और माइनस के टू भी हैं, तो आपने माइनस के टू दो बार निकाल दिए तो प्लस वाले टू बच जाएँगे और ये हमें रिजल्ट देगा। अब ऐसा जीरो में क्यों होता है इसे हम आ, हमारी इस स्लाइड से समझ लेते हैं, क्योंकि जो भारतीय परंपरा है उसमें हमने ये परंपरा और ग्रंथों के आधार पर हमने उदाहरणार्थ समझाया है कि शून्य में धन और ऋण दोनों होते हैं। इसके लिए हमने पाणिनि अष्टाध्यायी का एक सूत्र है अदर्शनम लोप है, उस अदर्शनम लोप का उपयोग किया है और आचार्य ब्रह्मगुप्त का सूत्र है समैक्यम खम, इन दोनों का हमने उपयोग करके ये दर्शाया है कि शून्य में धन भी होता है और ऋण भी होता है। यानी जिस शून्य में धन और ऋण दोनों हो, इसमें संख्याएँ धन में भी है और ऋण में भी है। जब तक वो इक्विलिब्रियम में है तब तक वो शून्य है, लेकिन जैसे ही वो इक्विलिब्रियम यानी साम्यावस्था भंग हुई वैसे ही वो मैनिफेस्ट हो गया और उसमें से संख्याएँ व्यक्त हो गई, अव्यक्त शून्य अब व्यक्त हो गया। यानी कुछ भी हमने जो जोड़ा घटाया है तो कुछ नया प्रोडक्ट नहीं बचा है, बल, बल्कि उस शून्य में जो चीज बची हुई थी वही अब बाहर निकल करके आ गई है। तो इस कारण से हमने शून्य को नाम दिया है वर्तमान अभाव, टेम्पररी एब्सेंस। अभी तो ये अभाव है जब तक इसमें प्लस और माइनस दोनों है, लेकिन जैसे ही शून्य में से हम माइनस को निकाल देते हैं वैसे प्लस बच जाता है, और यदि प्लस को निकाल देते हैं तो माइनस बच जाता है। अब न केवल इससे आप नंबर्स बल्कि आप जैसे, क्योंकि हमने माइनस और माइनस को प्लस लिया है हमारी उस संक्रिया में भी, जैसे हमने zero minus minus two माइनस माइनस टू लेते वक्त क्या किया है कि यहाँ पर हमने माइनस माइनस को प्लस लिया है। तो कई लोग प्रश्न कर सकते हैं ये हमने क्यों लिया है। तो आप एक काम करिए, सिंपल सिंपल साइन को भी समझ लीजिए। यहाँ पर केवल प्लस और माइनस लेकर के देखिए तो अब भी क्या होगा, अब आप यहाँ पर माइनस प्लस करेंगे तो भैया प्लस निकाल दो, माइनस बच जाएगा। और इसी में यदि आप माइनस माइनस करेंगे तो आप इसमें से माइनस को निकाल दो। माइनस माइनस का मतलब है जीरो, जिसमें प्लस और माइनस दोनों हैं उसमें से माइनस करना यानी निकालना, किसको, माइनस को। प्लस को निकालेंगे तो माइनस बच जाएगा और यदि माइनस को निकालेंगे तो प्लस बच जाएगा। तो इसलिए माइनस माइनस को हमने उस इक्वेशन में प्लस लिया, यानी जीरो माइनस माइनस का मतलब प्लस इसलिए है क्योंकि हमने माइनस को उस शून्य में से निकाल दिया जिस शून्य में प्लस और माइनस दोनों है, और ये हमारी इस वैदिक शून्य की संरचना से स्पष्ट है।